अरा भाया मोंटरने चनल आएं लाइक इजे शेर केशे और सबस्राइब केज़े बाया दिस इस अगने चौधी आप्य नियू येर टो आल और तैंक यू सो मच अखिल से इतनी अच्छी अच्छी अपॉर्चनली देने के लिए सो बेसिकली मैं इस फिल में रादा का करेक्टर प्ले कर रहूं जो मेरी रियल लाइफ से कही न कही मिलता जलता है एक दम दबंग टाइप की लड़की है और मुफट है बहु जो भी मन में आता है वो बोल देती है सो इम वेरी हपी मुझे प्ले करने में बहुत मजा आने अवाल है इससे पहले भी मने एक फिल किया है बट अभी रिलीज नहीं हुआ है वो पोस्ट पे है बेसिकली सो यस इस इस मैं फॉर्स प्ले करेक्टर प्ले करना चाहते है अभी तो अब ग्लैमरस लोग मैं हैं आगे अभी को अगे प्ले करेक्टर कें ये का यह यो पी को मने बाड ओर किया ब्ली तनी बोलत है लड कि कुछ भी ओलत जाती आरी है तो सो बहुत मजा अने वालाר मैं लेला है लानी हूं की क्या पुष्पा health मैंने मुद्सिता इंडिया किया डेलीविद मिस्टा पॉस्ट भी तो तक पुष। चाहे किस नर्ट रूर्टी गिस्ता घृदार आप को अपको इस में मिक्स है पहिनी भी है और गैंग इस्टर के साथ हो, तो जरूरण मारधार भी करूँगा, और काफी इंट्रेस्टिंग करेक्टर है और यह करेक्टर मेरे लुक पर भी जाता है, करेक्टर का नाम यह कलूग है तूपिर कलवय करेक्टर का नाम है और मैं उसको नल फशानी भी है और जहाँ पे कार अभादव घंप होता है मज़े दार करेक्टर है तो हर मोमेंट पे अलग अलग उसके आपको किरोड़ देखने को मिलेंगे मज़ेदार काफी इंट्रेस्टिंग है और मुझे इस करेक्टर के लिए जो करेक्टर करने वाले वो ब्रज भासा की टॉन में ब्रज टॉन में तो ब्रज टॉन के लिए मुझे जितनी में एक्टिस से बात हो रही थी तो वहां टॉन को यूपी टॉन का बड़ा मतलब इतना नहीं नहीं दिखता था मुझे कि यह ल मत्रासी हूँ तो जिस बादसा में काम बन गया तो राधा, राधा कुछ बोल के बताए कि ब्रज भाषा में कैसे आपने कुछ भी स्टार्ट करते हैं आप साथ है एक दूसरे से, आसान होगा, मैं एक्षर नहीं हो या, आप लो करेंगे, अभी तो मुझे पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि मैं आवध से हूँ, तो आओधी है मेरा, आओधी होता तभी तक मैं कर चुगा होता, फ्लर्ट, एक तो होता है कि हम यहाँ पर बोलते हैं, कहा जा रहा है तो तो हमारा जो तो कहा जा रहा है का करे गGroup तू कारेगा प्रफला दिखा है और जो सेरी हार मों है, पालिटिशन और अद्गारी वगरा है वो सब लोगों है इंदी बासा को यूज़ कर रहे हैं, तो umasИ पकर था रादा करेक्टर के लिए कि वहां से अगर बेसिकली कोई अगरा एक्ट्रेस मिलती है जिसको सिट आपको जो एक्ट कराना है वही कराने तक सीमित हो तो पर्फेक्ट थी करेक्टर के बारे में थोड़ा सामारी ओर्डियन्स को बते कि जब भी आप स्क्रीम पर आते हैं लोग आपके किरदार को लेके ज्यादा पैसिनिटेड रहते हैं क्या कहना चाहेंगे सर इस बार किस तरह का किरदार होने बदे इस वे मैं टिपिकल यूपी का जो एक मिनिस्ट जो टोटली निर्द़ई और वैसे तुम मुझे लगता है कि पॉलिटिशन होते ही सारे निर्द़ई हैं तो नहीं आपको नहीं लगता ऐसा कि पॉलिटिशन में कुछ एक मतलब दिल में कोई जगा होती नहीं है उसी तरह का ये किरदार है और ये है बहुत कलरफुल किरद सिर्फ यही नहीं है कि वो लेकिन सत्ता को पाने के लिए किसी हग तक भी गिर सकता है मतलब यह मैं यह चीज़ें जो बोल रहा हूं आप लोग उससे अइडेंटिफाइ कर रहे हैं क्योंकि आज कल यही चलो है सत्ता को पाने के लिए कुछ भी कर सकता है यहां तक के मतलब सब कुछ करने के लिए तैयार है और पावर हंगरी है एक तो पैसे का लालच होता है उससे बड़ा सबसे बड़ा पावर का लालच होता है वो पावर का जिसको चसका लग गया, तो फिर वो पावर के बगएर उसका घुजारा होता नहीं है, उस तरह का ये किरदार है, बहुत स्ट्रॉंग किरदार है, तो मैंने इनसे पूछा था कि भई अगर ये अकिल साथ से, कि अगर ये किरदार अगर आप किसको जहन में रखक आपने लिखा, तो इन्होंने मुझे बहुत बड़ा कॉंप्लिमेंट दिया, मैंने ले लिया कॉंप्लिमेंट, इन्होंने नहीं दिया, बोले मैंने ये किरदार अमरीज जी को सोचके लिखा था, मतलब ये किरदार अमरीज जी को सोचके लिखा था, फिर ये मेरे मेरे पास मेरे जैसे वो तो बहुत बड़े थे मेरे लिए ये बहुत बड़े उसकी बात है कि अमरीज जी के साथ मैंने बहुत काम भी किया और मैं अखिल को बहुत मुबारक बात देता हूं और कि इतना जोश और खरोश के साथ डिरेक्टर में जो एक लिखा भी खुद है सभी कुछ ये वन मैन आर्मी है और बहुत अची स्टार कास्ट है अश्मित है जुबेर है और नील है सारे के सारे बहुत अच्छे यंगस्टर्स हैं तो मुझे बेंतहा खुशी हो रही है कि मैं इस प्रोजेक्ट का हिस्सा हूं देखिए पाते हैं उस शाख बतों से क्या फैज एक ब अच्छेश शाव चूजेए लिए फिल्म जिसे प्रोजेशना आउ से घिट फिल्में दी बाद में बहुँ सारे प्रोजेट्स किये तो ज्लाधा तर मतब सलिप सो रहत रहुते हैं रोल को ले गए तो ये इस फिल्म में सलेट करना मतब क्या रिजन रहा इस प्रोजेट कर मैं कितना रिवील कर सकता हूँ, तुर ने इतना ही का कि आप इतना ही बदाईए कि आपका जो किरदार है, SSP का है, जिसे शबाज भाई बोल रहे थे, इमका किरदार एक नेता का है, तो इस फिल्म में नेता और पुलीस का जो नेक्सस है, उस पे थोड़ा सा हमने लाइट डा जाने मादा है, क्या तियारिया की है अपनी तरफ से, प्रिपरेशन, तो अभी तक कोई तियारी नहीं हुई है, मैं अगले मेने से, फ्री होंगा थोड़ा सा, तब तियारी होगी, बोडी लैंविज, लैंविज, क्योंकि यूविसली यूपी बेस फिल्म है, तो उन पे का अगिया जाएगा, उसके अलावा, जो आई साब बोलेंगे, कुरेंगे, आठाध करि यूब सेूरू होने वाले यूपी इस शूुअग कर लिया यूज ए पैंतिस दिन कालगवक सुडूले ठोको पूरा, इसको शूूदि अगरब नोनसी यूभी अगरिनटून जारी है, धनजय नाम टाइटल में में मेरा और हम लोगों ने जो स्टोरी इसकी लिखी है वो हर करेक्टर को ध्यान में रखके स्टोरी थी हमारी सेवाज सर पदम सिंग जी नील भाई आपके जुवेर जया जी और हमने इसके लिए जितने ओडिशन रखे थे मतलब एक पूरे देश के जाती है नेताओं की पुलिस का जो गट्चोड है आपने कम तवाम फिल्म देखी होंगी जिसमें कि आपको से राजनीती ऊपर के इस तर से दिखाई जाती है कि राजनीती में सरकार बनाना करना लेकिन सरकार बंती किस तरीके से है जमीन वेस पर जो बूस से स्टार्ट होत का तो धनेंजय की कहानी उस नेता बनने के सपने पर आधारित होती है जो बाहुवल से निकलता हुआ एक ऐसे मुकाम पर पहुंचता है जो सरकार बनाना और विगाड़ना जानता है यह उस पर बेज़्ड है और बहुत बैतरी इन बनाएंगे हम इस मूवी को और मैं समझता ह न की और इस व्न जो धन्नान दारित है मिए और राजनिती को जिस प्वरे प्राशाउंनर नो जिस तरीके से प्राजनित करते física सब्स्ता के ना चाहते है सोई झाल डॉक्ति करते साधा है विस्व को एक सकती है राजनीती जो पूरे धेस को विस्व को चलाती है उसपर आप दरेता ही है तो धनंजे कोन है इसमें कोन कर रहा है ये करना ना दियार जी पहली बार में पहली बात तो मैं कहाना चाहोगा आप सभी का स्वागत है आप अपना वक्त निकाल के आप कीमती वक्त हमारे लिए और आप सभी को सब हम फो देरc Flash कामना है चाहते हैं कि अभी इनकी फिल्म धननजय जो कि अब हमारी फिल्म बन चुकी है, इस बिकम ए फामिली और मेरी फेवरिट स्टार कास्ट हैं आपे, शावास भाई, समीर, जुबैर और अश्मित जी हैं, आप हीरो इंसे में अभी तक मिलानी हो, तो उनका नाम दोहा भी बता द जी हैं, इसमें दरंजय के जो अपोजिट है, वो हैं आपकी मीरा सारंग, और अगनी इसमें जुवेर के अपोजिट है, रादा करेक्टर है वो, और जुवेर करने हैं इसमें रभू आईटेक करतार, जी, पहली बर जब मैं इनसे मिला तो इनोंने मुझे एक किसी और फिल हो के बताया, पहली बार में, पहली बार में मुझे समझ गया कि ये बहुत ही involved है, बहुत ही determined है अपने काम को लेके, और जब मैं इनसे मीरिंग करके जा रहा था उस फिल्म की, तब इनोंने कहा मैंने एक और फिल्म बनाने का प्लान किया है, तो मैंने का बताये कौन सी, उन एक तो ये नाम ही अपने आप में बहुत पाफुल है, विच अट्राइक्टिड मी तो साइन दस फिल्म, और मुझे लगता है कि कुछ फिल्में जो होती है, जो उमीद नहीं होती है, लेकिन उमीद से बढ़कर कायम हो जाती है, सक्सेस्फल हो जाती है, उन में से एक होगी है, जितनी स्टॉरी मैंने इन से सुनी है, पहली बात तुम्हें इनकी तारीफ करना चाहूंगा कि इन्होंने ये फिल्म लिखी है, खुदी डिरेक्ट करने वाले हैं, पूरी कास्टिंग इन्होंने की है, बहुत सारे ओडिशन के चुना है, और मैं बहुत शुक्रियादा हूं इनका, कि इन्होंने मुझ पे ट्रस्ट किया कि मैं इनका धननजय बनूँ, और अभी तो बहुत महनत बाकी है, मुझे मेरा वीड गेन करना है, और लोज अफ स्टाफ, बट उमीद करते हैं कि ये फिल्म जो है, ये जो इनक आना चाहेंगे कि इनका जो धननजय सिंग है, उनका चेहरा भी इन से कुछ ज़्यादा ही मिलता दिलता है, वाइस भी मिल रही है, तो क्या ऐसा कुछ ये रहा कि आपने इनको चुना है? देखे कहानी मैंने लिखी है, और उस कहानी को जो डायलोग मैंने लिखे है, मैंने खुद उन डायलोगों को प्ले करके, मैंने खुद उन डायलोगों को जी आय किया है, मैंने, उसको करने के बाद मैंने डायलोग को फैनल किया है, मैंने, अपनी स्टोरी में, हर करेक्टर क मैंने जी आए मैं दो साल से इस फिल्म के एक छोटे से और धनेंजे तक के करेक्टर को मैंने जी आए और उसी आदार पर जब मैं मिला था तो मैंने होरर फिल्म के लिए बात हुई थी मेरी तो मेरी उस समय जब मुलाकात हुई तो मैं देखकर के में दमाग में किलिक था कि तो जिस दिन मैं मिला तो मैंने का दनेजे मुझा तो उसके बाद वातों को घुमा रहे हैं तो हर किरदार को मैंने जी आए तो हमारी दो घंटे चालिस मेटगी होगी बड़ी फिल्म है इसमें सौंग तीन सौंग है मेरे सौंग तैयार भी है मैं आपको भी सुना दूंगा तो मैंने हर चीज हमारी परफेक्ट है टेक्निक के साफ से एक्षन मुवी है एक्षन में हमने जो टेक्निशन होते हैं सब लोगों की फिल्म है वो सब अपनी फिल्म कर रहे मेरी प्रिक्र Means है सब लोग की फिल्म है वो सब में जी जान से लगे हुए है सबसे पहले बताये कि क्या operation है अप लोगों की तरफ से आज सर ने पिरंटों अनौंस कर दिया है, सारे किरदारों उसे भी मुखातिब करवा दिया है, आप लोग बताई आप लोगों का क्या किरदार है और किस तरह की प्रिपरेशन चाहिए आप लोगों की तरफ से अब सबसे पहले तुम आप सबको नए नए साल की बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूं और जितने लोग भी वहां पार पीछे भी उपस्तित हैं उन सबको भी नए साल की शुबकामनाई साथ ही अखिल के लिए बहुत बहुत शुबकामनाई क्योंकि इसनोंने हर कैरेक्टर को जिया है जैसा कि अभी अभी बताया मुझे भी चार बार इन्होंने स्टोरी सुनाई और उसको सुनाने के बाद और जो इनका चूस किया जिस भी करेक्टर को इन्होंने चूस किया है बहुत सच करने के बाद किया है तो इसका इन्होंने मूर स्टेडी किया है और एक अच्छे कंक्लूजन पर पहुंचे हैं कि जिसमें हम इस सब्सक्राइब करेंगे और फिल्मए जब अभिने करेंगे तो वहां भी प्रशंसनी कार्म करेंगे। दूसरी बात यह है कि अभी हम character के बारे में आपको यह बता सकते हैं कि हमने सुना है यह सब बात है। लेकिन इस वक्त हम सिरफ एक कच्ची मिट्टी जो होती है मिट्टी मिट्टी हैं और हमारा डिरेक्टर हमको जिस तरीके से conceive करके उन्होंने present करना है। उसी तरीके से अपने आपको प्रेजंट करेंगे वो जिस तरीके से हम को चाहते हैं उसी तरीके से हम अपने आपको प्रेजंट करेंगे अभी हम पहले से धार्णा बना कर उस केरेक्टर को जीने लगेंगे तो हम जब फ्लोर पे पहुंचेंगे तो हम अपनी ही धार्णा के म जुबेल, आपको जब अप्रोच किया गया, क्या रीक्षन था और क्या ब्रीफ मिला था था था? जब मैं सबसे पहले तो अखिल सर का बहुत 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 शोकरी आदा करना चाहूंगा, क्योंकि सर ने मुझे कन्विंस किया इस चारेक्टर के लिए, क्योंकि मेरी न्याय दाजस्टिस फिनिश होगे यह फिल्म, और उसके बाद मैं राजी वालिया सर की धड़के दिल बार बार भी है, तो इस इस फिल्म विच तचिंग द पॉलिटिकल बैक्राउंग्राउंग्राउंग्र यह मेरी करियर की पहली राजनीतिक काइंड फिल्म ह और बहुत जादा मैं कन्वेंस पहले समझ में नहीं आई थी मुझे स्टोरी और पिर जब सर ने मुझे तचली में बहुत डीटेल में स्टोरी संजाई और मेरा कारेक्टर संजाया, रगु हाईटेकर के कारेक्टर है, और मैं अच्छली आम डेरिक्टर साटर तो मैं पूर तो बहुत सारी चीजे हैं मैं वेरिएशन में आ रहा हूँ तो पहली मेरे करियर की एक एक पॉलिटिकल बैक्राउंड वली फिल्म है, जिसके मैं बोल सकता हूँ के सर की उपर सब कुछ है, और सर ने जिस तरीके से मुझे कारेक्टर नरेट किया तो बहुत एक्साइट रह सब कुछ सर की उपर है और अब मैं कन्वेंस हो गया हूँ और आम बेरी हापी और पहले थोड़ा जिजग रहा था बट सर ने इतनी अच्छे थे कन्वेंस किया मुझे और आम बेरी हापी कि ये कारेक्टर आ त्राइट गिव मैं बेस्ट यप रगु आइटक करेक्टर जो अब आपसली और उस जिस भी गरेक्टर को इनने जीवन्त बनाय हम भी अपने परफॉरमेंस के लेबल पे जाकर उस के रेक्टर को जीवन्त बनाये हैं यह हमारा भी प्रयास तो अब आप खुलबें हो मतलब उसको मैं वो सकते हैं और इनका करेक्टर एक संगिता करेक्टर है जो दरज्य की भाई की बाइफ का करेक्टर है तो इन लोगों को मैंने लगब लगब पांच महीने वर्क्सॉप कराई है उन करेक्टरों के लिए लोगडाउन में जब लगाउन लगा हुआ था तो हम लोग आते थे वक्षॉप लोग ने चालू रखा था आगरा में तो पूरी प्रैक्टिस है लोगों की एक ये है जुनेर कस्मीर से हैं इनको भी पूरा करेक्टर के है मुरुली करेक्टर है उसके लिए इनको साइंड किया है तो ये भी न्यू फेस है अब ये मान सकते हैं कि निलोगों की पहली फिल्म हैं अब इनको जितना कराना है वो मुझे कराना है न्यूगों को करना पूरी महत के साथ है नियू नियू प्राइम ये नियू पर फैंक्स ऑर अवरेवरीवन फोर काम इंग है और मैं ने मैं इस रूबी निर्मर जुकने की जुड़त नहां जे आपको भी मज़ा आएगा मुझे भी बहुत अच्छा मज़ा आने वाला है इस क्यारेक्टर में और चम्चा मोद है सबसे पहले आप सभी को नबवर्ष की शुपकामना है जब कोई व्यक्ति अगर एक सपना देखता है और उसको पूरा करता है तो यह उसके तन की बात होती लेकिन तो सपना अखिल का है इन्होंने देखा है और हम लोग उसको साकार कर रहे फिल्म में एक डेड़ साल से हम लोग भाग रहे थे चीजे तियार कर रहे थे तो इसमें केरेक्टर है छुट्टन भाहिया अब इन्होंने एक दिन हम लोग रस्ते में से जा रहे थे और अभे भाई से मिल के आये थे यह बोले कि छुटन करेक्टर मिल नहीं रहा है तो हमने का कैसा करेक्टर है वो नेता का राइट हैं जो तो ना जो साथ रहता हमें साथ वो है बोले तुम कर लो हमने का हमें तो कोई एभी सीडियस चीज के पारे में कुई यानकारी नहीं हम कैसे इसको कर सकते हैं परिवार खांदान में भी किसी ने कभी केमरा फेस नहीं किया तो यह बोले जो तुम हो तुम वहीत तो कर रहा है === अभी हम वो वो चीजें हम लोग करी रहे हैं और चुटन जो केरेक्टर है बहुत शांदार है फनी भी है और अंत में धनजा भीया यहां बैठे हैं तो उनकी तरफ से एक लाइन है जो भी जुब्रज में है कि तैने जो कही है और मैंने वो सुनी है पर जुब हीया के बस वो ह जाए है मनीज जी राजनीतिक परवेसे हैं और राजनीति यूपी में मानली जीए कि सिर्चड़के बुलती है हर यंग बढ़के को लगता है कि मैं नेता बन जाऊं तो ये राजबबर जी के साथ रहे हैं चुनाप से लेकर करी है तो वो से नेरो था इल्यों बोले मैं मैं आपको पर आपको अब दोस्त भी यह गुरू भी और दूसरा यह था कि मैंने मेरी पहली फिल्म थी तो मेरा मनना यह था कि मैं कम से कम मैं मैं भी लॉंच हो रहा हूं मेरा भी लॉंचिंग है यह फिल्म और उंबीदों पर ख़रा उतारना है मुझे भी और सब लोगों को जो नोड़े विश्वास किया उनको लुदारना है तो इनको मैंने बोला हूं तुम सिर्फ मेहनत करो साव... मेहनत करो भाई... क्या कहने कैना जाहेंगे Sir, अपने कर्दार भूलेगे Actually मेरा हूँни... मैं बता रहाू, सुन्छा मैं मुर्ली करेक्टर है ये ये लवगुरू हुआ लवगुरू वाला करेक्टर है इंका लवगुरू तो लगता नहीं है yara तो यह प्लाटफॉरम देके यह पहली मोई है मेरी तो अपको पता है तो बेस चाहिए होता है अरे को तो अखिल सर बनेगे मेरे बेस आक्षुल में अब मुझ तक है कि मैनल मुझे करनी है यह करी रहे है मैनल जितनी मेर करूंगा वह आगे देखे है कि फिर क्या होता है बट अब मुझे, मतलब इन्होंने मेरे ओपर बरोसा किया है, अब इनके बरोसे पर कायम रहना है, आगे मुझ तक है, क्या कर सकता हूं यह धनजे जो फिल्म में आप काम कर रहे हैं, आपके लिए कितना अपर्चुनिटी है आपके जीवन के लिए, आपके लिए खुद ही सौन सकते हैं, एक लोकल आदमी के लिए उपर्चुनिटी गैसी हो सकती है, क्योंकि यह मेरे को प्लाटफॉर्म मिला आगे बढ़ने के ल हैं, एक और हैं, एक लेटी सौनिटे में करा रहे हैं, समीर से परचत हैं आप लोग, जया स्विंग है यह, जया जी को, यह क्रेक्टर था मेरे मेरे में, रंजीता चोतरी, जया जी को मैंने देखा, और इसी तरीके सी थोड़ा मत्त दवंग फेस मुझे चाहिए था, जया पांच महाइने से लगाता वक्सवाप इनको कराई मैंने और यकीन मानिए कि मैं मतलब मैं खुद है रन्था कि आप खुद इतना टेलेंट था कि आप इनको कराते थे इन्होंने वखुवी उस तरीके से किया कि मतलब इनको देखके फिर लगा कि यार यह तो कई करेक्टर में फिट वेट सकती हैं और बहुत ही मेहनत करी इनने है जैसा कि सर्म ने बताया ही है कि इस फिल्म में एक रंजीता चौधरी का रोल है जो कि कुछ परस्नेल्टी वाइज भी शाहिद आपने जो सोचा है उसी त और पहले जों धन्यवाद बोलता हूं अकिल पारस्फरी को जब एक प्रडूसर मूवी बनाता है जो सबका घर चलता है या वो स्पोर्ट बॉय हो या एक्टर हो कोई भी तो सबसे बहुत धन्यवाद बोलता है इसमें मूवी में छोटा सा रोल भी कर रहा हूं है और बहु और बहुत प्रिए दर प्र थाल को भी कि वो या बोलता है रि क्वाद भी कर दिंड है जो सबसे बनाता है रोल भी को बाता है